Hello everyone, welcome on Study All. मैं मीनाक्षी सिंह Study All पर आपका स्वागत करती हूँ और आज मैं फिर आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर के आई हूँ जो कि idioms And Phrasal Verb है। इससे संबंधित हम लोग ऑलरेडी बहुत सारे क्लास कर चुके हैं। आई I mean mean, तीन क्लास आपका ऑलरेडी हो चुका है। हम लोग वो idioms एंड फ्रेजेस सॉल्व कर रहे हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में अक्सर पूछे जाते हैं। सबसे पहले तो इसे हम लोग अल्फ़ाबेटिकली सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, उसके बाद फिर देखा जाएगा। एंड साथ ही साथ आप एक चीज़ और नोटिस करेंगे कि सबसे पहले idioms का आपको अर्थ बताया गया है, then उसके बाद उसको सेंटेंस में यूज करके आपको समझाने की कोशिश की गई है कि आप किस तरीके से सेंटेंस में यूज करके idioms एंड फ्रेजेस को बना सकते हैं। अगर आप इडियम एंड फ्रेजेस को बना लेते हैं या आपको याद हो जाता है तो आप बहुत सारे क्वेश्चंस को टच कर सकते हैं, जैसे कि आप ईरर से संबंधित क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, फीलर कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा आपको कहाँ पे हेल्प करेगा, तो ये आपको हेल्प करेगा क्लोज टेस्ट में। क्लोज टेस्ट में तो बच्चे ऐसे ही कंफ्यूज रहते हैं वर्ड को लेकर के, और अगर उसमें अगर ईरर से संबंधित क्लोज टेस्ट में क्वेश्चन आ जाए, सॉरी फिर idioms And Phrasal Verb से संबंधित क्वेश्चन आ जाता है, तब वो और भी ज़्यादा कंफ्यूजन बढ़ा देता है, because अगर हम लोगों को इसका अर्थ पता नहीं होता है तो। एंड फीलर में हेल्प करेगा, इम्प्रूवमेंट में आपको हेल्प करेगा। तो अगर और आप एसएससी का मेंस का प्रिपरेशन कर रहे हैं तब तो ये आपके लिए और भी बहुत ही मददगार साबित होने वाला है, because mains में आपका इससे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए मैं इडियम And Phrasal Verb आपको आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ। तो आइए देखते हैं कि आज का idioms क्या है और किस तरीके से इसको सेंटेंस में हम लोग यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं जैसे कि आज का हमारा पहला idioms है as a matter of fact. As a matter of fact का अर्थ क्या होता है, तो as a matter of fact का अर्थ होता है सचमुच। क्या होता है? As a matter of fact का अर्थ होता है सचमुच। जैसे एग्जाम्पल देखेंगे, I mean sentence में यूज देखेंगे, as a matter of fact he did not help me. अगर सचमुच देखा जाए तो उसने मुझे हेल्प नहीं किया। अब यहाँ पे आप ये बताओ, यहाँ पे he did not help me, ये समझ में आ गया कि उसने मेरा हेल्प नहीं किया था, लेकिन ये आपको क्लियर हुआ as a matter of fact, अगर हम लोग मैटर को तथ्य के रूप में जाने तो उसने मेरा हेल्प नहीं किया। इस टाइप का कुछ हिंदी निकल सकता है, मतलब दूर दराज वाला। लेकिन जबकि यहाँ पे अगर आपको ये पता है कि as a matter of fact का अर्थ होता है सचमुच, तो बिना समय को गवाए हुए आप बहुत ही आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं कि as a matter of fact का अर्थ होता है सचमुच, और ये सेंटेंस जो है वो ये हिंदी दे रहा है कि सचमुच उसने मेरा हेल्प नहीं किया था। क्लियर है?
चलिए देखते हैं कि दूसरा हमारा क्या है। तो दूसरा भी फिर से आपके सामने रख रही हूँ, देखेंगे। दूसरा है आपका at the point of. At the point of का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है करीब। एट द पॉइंट ऑफ का अर्थ क्या होता है? करीब। The party, the, sorry, the patient was at the point of death. जो पेशेंट है वो कहाँ पे है? तो डेथ के करीब है, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट का अर्थ होता है नोक, ठीक है। तो हिंदी अगर हम लोगों को ये पता नहीं होगा कि एट द पॉइंट ऑफ का अर्थ करीब होता है, तो हम लोग इसका हिंदी क्या निकाल देंगे कि जो पेशेंट है वो क्या है, तो वो डेथ के पॉइंट पर है। लेकिन यहाँ पे डेथ के पॉइंट पर है, ये क्या अर्थ हुआ नहीं समझ में आया, क्लियर नहीं है, सेंटेंस को सही तरीके से क्वालिफाई नहीं कर पा रहा है। लेकिन जब अगर हम ये बोल देंगे कि पेशेंट जो है वो मरने के कगार पर है, मरने के करीब है, तब ये समझ में आएगा अच्छा सेंटेंस ये कहना चाह रहा है। तो एट द पॉइंट ऑफ का अर्थ होता है करीब, और इस सेंटेंस में आपका the patient was at the point of death मतलब हो गया कि पेशेंट मृत्यु के करीब पहुंच चुका है। ओके, अगला है आपका at all cost. At all cost मतलब क्या होता है? किसी भी कीमत पर। अक्सर आप सुनते होंगे, अगर आप मूवी या सीरियल वगैरह देखते होंगे तो उसमें आप सुनते होंगे कि मुझे किसी भी कीमत पर चाहिए, कुछ भी हो जाए मुझे चाहिए तो चाहिए और मैं ये ले करके रहूँगा, बोलते हैं ना। तो एट ऑल कॉस्ट का अर्थ क्या हो जाएगा? किसी भी कीमत पर। He has to finish his work today at all cost. वह आज अपना काम खत्म करेगा किसी भी कीमत पर। सेंटेंस ये कहना चाह रहा है he has to finish his work, उसे अपना काम खत्म करना चाहिए। हैज टू मतलब होता है अवश्य, अवश्य करना चाहिए। कब? तो टुडे, टुडे अर्थात आज। एट ऑल कॉस्ट किसी भी कीमत पर, यानी कि उसको आज ये काम खत्म करना एकदम मजबूरी है, अगर वो नहीं करता है तो किसी दूसरे काम को क्या करेगा, गवा देगा। क्लियर है? तो यहाँ पे जो हमारा idioms हो गया वो हो गया आपका एट ऑल कॉस्ट, जिसका अर्थ होता है किसी भी कीमत पर। नेक्स्ट है आपका एट स्टेक, इसका अर्थ होता है खतरे में। एट स्टेक का अर्थ क्या होता है? खतरे में। Our life today is always at stake. हमारा जो जिंदगी है, अगर आज के समय की बात करें तो वो हमेशा क्या होता है, खतरे में होता है। यही कहना चाह रहा है ना, बिल्कुल करेक्ट है। अभी रोज एक नया नया ऐसा वायरस, ऐसा बीमारी निकल रहा है कि जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है कि कब जिंदगी है और कब जिंदगी नहीं है। तो एट स्टेक का अर्थ क्या होता है? खतरे में होता है। Our life today, आज के समय में अगर हम आप लोग अपनी ज़िंदगी की बात करें तो इज ऑलवेज एट स्टेक, क्या चीज़ में रहता है? तो खतरे में रहता है। नेक्स्ट है आपका अगला है आपका at variance with. At variance with का अर्थ क्या होता है? तो एट वेरिएंस विथ का अर्थ होता है विपरीत। विपरीत मतलब समझते हैं ना, जैसे अभी बहुत सारे लोग अभी बोलते हैं अरे समय जो है ना वो बहुत ही विपरीत चल रहा है। समय विपरीत चल रहा है मतलब कि ऐसा आज तक कभी इतिहास में नहीं हुआ था तो कि इतना लंबा लॉकडाउन लगा है, इतना लंबा ट्रेन का परिचालन बंद बंद रहा है, यहाँ तक कि प्लेन बंद हो गया, कोई व्यक्ति कहीं आ नहीं सकता, कहीं जा नहीं सकता, मतलब ऐसा लग रहा है कि जीते जी मौत हो गया, खास करके गरीबों के लिए। तो अक्सर आप सुनते होंगे अरे बहुत ही बुरा कंडीशन है, बहुत ही विपरीत टाइप का है, यानी कि मतलब जो आपके अनुकूल ना हो। तो एट वेरिएंस विथ मतलब विपरीत, his act are at variance with his word, उसका जो एक्ट है, एक्ट मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिहेवियर, उसका जो व्यवहार है वो क्या होता है, उसका जो व्यवहार है वो हमेशा वेरिएंस रहता है, अर्थात विपरीत रहता है, एट वेरिएंस विथ रहता है अर्थात विपरीत रहता है हिज वर्ड्स, क्या चीज से, तो उसके वर्ड्स से। बहुत सारे लोगों का नेचर होता है कि वो करते कुछ हैं और कहते कुछ हैं, कभी-कभी शो करेंगे कुछ लेकिन उनके व्यवहार से वो कुछ और दिखने लगता है। तो यहाँ पे वही कहना चाह रहा है कि उसका जो एक्ट है वो ऑलवेज डिफरेंट रहता है, विपरीत रहता है, क्या चीज़ से, तो उसके वर्ड से। तो एट वेरिएंस विथ मतलब हो गया आपका विपरीत। चलिए आगे देखते हैं कि आगे हमारा क्या कहता है। आगे है आपका एट ऑल। एट ऑल मतलब होता है तनिक भी। एट ऑल मतलब क्या होता है, तनिक भी। तनिक ना, तुमको तनिक भी शर्म नहीं है, तुमको थोड़ा सा भी शर्म नहीं लगता है, तो वही है एट ऑल मतलब तनिक भी। He is not guilty at all, उसे थोड़ा सा भी शर्म नहीं है, यानी कि गिल्ट नहीं है। गिल्ट मतलब दो, मतलब बुरा फील होना, उसे थोड़ा सा भी बुरा फील नहीं हो रहा है। तो एट ऑल का अर्थ हो गया तनिक भी। He is not guilty at all. At all events, at all events का अर्थ क्या होता है, तो चाहे जो कुछ हो। एट ऑल इवेंट्स का अर्थ होता है चाहे जो कुछ हो। You must come here at all events बोलते हैं ना, जैसे आ, कोई किसी को बुलाना चाह रहा है तो सामने वाला बंदा बोल रहा है नहीं नहीं मैं अभी तो नहीं आ सकता, मुझे ये है, ये प्रॉब्लम है। तो बोलता ना चाहे कुछ भी हो तुम मुझे पाँच मिनट में यहाँ चाहिए तो चाहिए, तुम मुझे दस मिनट में यहाँ चाहिए तो चाहिए, चाहे कुछ भी हो, जो करना है करो, बट मुझे तुम यहाँ चाहिए। तो एल एट ऑल इवेंट्स का अर्थ हुआ चाहे जो कुछ हो, you must come here at all events. Okay, next क्या है, as a rule. As a rule मतलब क्या होता है, तो सदा। सदा मतलब हमेशा। एज अ रूल मतलब क्या होता है, सदा। सदा का अर्थ क्या हुआ, हमेशा। As a rule he gets up before sun सनराइज। क्या कह रहा है कि as a rule, as a ऐसे कहा जाए तो नियम के हिसाब से वो हमेशा क्या होता है, सनराइज के पहले उठता है। लेकिन अगर हम लोग सही अर्थ जाने एज अ रूल का, तो इसका अर्थ क्या निकला, तो इसका अर्थ निकला सदा। तो अगर सदा देखा जाए तो वो हमेशा जो है वो सनराइज के पहले उठता है। जैसे आप सुने होंगे अभी अक्षय कुमार इस मामले में मिस्टर परफेक्ट का इन द सेंस फिटनेस के अकॉर्डिंग उनको ये टैग दिया गया है कि वो कभी भी सूर्य उदय के पहले ही उठते हैं, कभी भी सूर्य उदय के वो बाद नहीं उठते हैं, अल्कोहल नहीं लेते हैं, सिगरेट शराब से उनका कोई लेना देना नहीं है। और अभी सब, सब अगर कोई भी प्रकार की विपदा आती है तो उसमें सबसे ज़्यादा डोनेशन भी वही करते हैं। तो एज अ रिजल्ट मतलब क्या होता है, सदा। तो एज अ रिजल्ट ही के जगह पे हम यहाँ पे लिख दें Akshay Kumar gets up before sunrise, कि सदा अक्षय कुमार जो है वो सनराइज के पहले उठते हैं। क्लियर है। Apple pie order, apple pie order मतलब क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है आपका बिल्कुल ठीक हालत में। एप्पल पाई ऑर्डर मतलब क्या हुआ, बिल्कुल ठीक हालत में। मान लेते हैं कि जैसे बहुत दिन से हम लोग ना रूम बंद वगैरह कर देते हैं, बहुत दिन से हम लोग कुछ बंद करके ऑफिस बंद था या बहुत दिन से ये हॉस्पिटल बंद था, घर बंद था, लेकिन फिर भी आने के बाद देख रहे हैं तो करे अरे ये तो बिल्कुल वही हालत में है, जैसे छोड़ के गए थे वैसे ही दिख रहा है। तो एप्पल पाई ऑर्डर मतलब बिल्कुल ठीक हालत में। Everything in this office is in apple pie order. जैसे अभी अभी की अगर हम बात करें तो अभी जो ये लॉकडाउन की परिस्थिति चल रही है तो किसी को संभालने का मौका नहीं मिला। बंदा बेचारा रात में दुकान बंद के गया, रात में ऑफिस बंद करके गया। जैसे हम लोग ही, हम लोग का बहुत सारा बुक्स वगैरह या बहुत सारे जो मटेरियल्स वगैरह हैं वो बहुत हमारे ऑफिस में ही बंद है, हमारे कोचिंग में ही बंद है, घर में तैयार करके आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो ये क्या भाई, क्योंकि हम लोग को तो पता ही नहीं था ना, हम लोग तो हम लोग तो होली की छुट्टी मनाए एंड सडनली जो है वो पता चला कि अब हो गया, अब एक ही बार तीस मार्च को खुलेगा। तीस मार्च के बाद के पहले ही पता चला कि लॉकडाउन हो गया और लॉकडाउन जो है वो बढ़ते जा रहा है, कम होने का नाम ही नहीं ले रहा, और साथ ही साथ कोरोना पेशेंट भी बढ़ते जा रहे हैं। इसका भी खैर हम ही लोग जिम्मेदार हैं क्योंकि हम लोग जो है वो सही से नियम को पालन नहीं कर रहे हैं। तो एप्पल पाई ऑर्डर का अर्थ हुआ बिल्कुल ठीक हालत में। अब अभी बहुत हम लोग सब सोच रहे हैं पता नहीं क्या हाल होगा। आप सोचो किराना स्टोर वाला या फिर वैसे कपड़े वाले, कपड़ा का जो जिनका दुकान है, या मॉल में कितने मटेरियल्स वैसे पड़े होंगे जो कि नुकसान में, जैसे बिस्किट हो गया, केक हो गया, ये सब बर्बाद हो रहा होगा। क्यों? क्योंकि किन्हीं को खोलने का अधिकार नहीं है। जो स्वीट्स दुकान वाले होंगे उन लोगों का कितना मटेरियल बर्बाद हो रहा होगा। तो बहुत सारे ऐसे चीज़ हैं, लेकिन अगर खोलने के बाद उन्हें सब कुछ एकदम उसी कंडीशन में मिले तो क्या कहेगा, एप्पल पाई ऑर्डर बिल्कुल ठीक हालत में। अरे एवरीथिंग इन दिस ऑफिस या एवरीथिंग इन दिस शॉप या everything in this mall is in apple pie order, बिल्कुल सही कंडीशन में है, ठीक हालात में है, जैसे छोड़ के गया वैसा ही मुझे मिला, है ना।
चलिए at a time, at a time का अर्थ क्या होता है? तो एट अ टाइम का अर्थ होता है एक बार में। एट अ टाइम का अर्थ होता है एक बार में। Hand them to me two at a time, उसे तुम मुझे एक ही बार में सौंप दो, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम लोग क्या करेंगे, तो अभी जो है वो हम लोग करेंगे क्विक रिवीजन। क्विक रिवीजन मतलब बस केवल आपको हिंदी और इंग्लिश बताते जाऊंगी। जैसे जैसे मैं अंग्रेजी पढ़ूँ उसका आप आंख बंद करके हिंदी दोहराओ और सोच लो कि आपको याद हो गया है। क्लियर है? चलिए शुरू करते हैं शुरू से। As a matter of fact, सचमुच। As a matter of fact मतलब सचमुच, देखना नहीं, आंख बंद कर लो, ठीक है, देखना नहीं, आंख बंद कर लो, सिर्फ सुनो मैं जो बोल रही हूँ, उसके बाद उसका हिंदी बोलो, देख लेना पूरी तरीके से याद हो जाएगा। तो as a matter of fact मतलब सचमुच। एट the point of करीब, एट the point of करीब। All at cost, sorry at all cost, at all cost किसी भी कीमत पर। एट स्टैक, एट स्टैक मतलब खतरे में। At variance with, at variance with मतलब विपरीत। एट वेरिएंस विथ मतलब विपरीत। एट ऑल तनिक भी, एट ऑल मतलब तनिक भी। एट ऑल इवेंट्स चाहे जो कुछ हो। एट ऑल इवेंट्स मतलब चाहे जो कुछ हो। एज अ रूल सदा, एज अ रूल मतलब सदा। Apple pie order, apple pie order बिल्कुल ठीक हालत में। एप्पल पाई ऑर्डर मतलब बिल्कुल ठीक हालत में। एट अ टाइम एक बार में, एट अ टाइम एक बार में। अब ये जो मैं थोड़ा थोड़ा देर के लिए पॉज ले रही थी, दो दो मिनट, दो दो सेकेंड, तीन तीन सेकेंड का क्यों ले रही थी, ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि आपको बोलने का समय मैं दे रही हूँ। तो बिल्कुल इसी तरीके से अगर आप एक से दो बार वीडियो को देख लेते हैं, एक से दो बार मेरे साथ ऐसे प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो यकीन मानिए आपको idioms And Phrasal Verb याद हो जाएगा। और इसका इम्पोर्टेंस क्या है ये तो मैं शुरू में ही आप लोगों को बता चुकी हूँ। तो इसी तरीके से वीडियो को देखते रहिए, अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब करवाइए। और हाँ, अगर आपके मन में कोई डाउट है, अगर आपके मन में कोई संदेह है, अगर आपको लगता है कि नहीं इसको और भी थोड़ा इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें बताएं, जिससे कि हम लोग कुछ और इम्प्रूव कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। Thank you for watching, bye everyone.